हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टुडिया कुकिंग क्लासेस माइनेम इस रोहीनी फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए डिलिश्यस यम्मी बेंगॉली मिठाई का उनलाइन क्लास लेके आई हूँ आपको यह मिठाईया दिक रही है यह सारी मिठाईया मैंने एकीक व्रेंट्स नहीं है यह मेराży और क्लास कोँ यह आप कभी भी कही और आपके ताइम की हिसाब से देख सकते हो यह ओंलाइन क्लास कर सकते हो यह मेरे क्लास की फीज है only 250 रुपीद, बीवादी हो, दशेरा हो या नवरात्री हो, कौन सा भी घस्टिवल हो, यह सारी मिटाई यह आप खुद अपने हापसे बना सकती हो और एंजॉय कर सकती हो, इतनी easy और proper वे में यह मैंने सिखाई हो, तो चलिए मैं आपको दिखाती यह क्लास में मैंने कौन-कौन सी मिटाया कवर की है, यह है राजबोग, बहुत बार हम राजबोग बनाते हैं, लेकिन वो सिरप में जाने के बार उनका जो शेफ है, वो फ्लाट हो जाता है, लेकिन यह राजबोग आप देख सकते हो, इनका शेफ परफेक्ट गोल है, मैं आपको यह सिरप में से निकाल के दिखाती हूँ, आप देख सकते हो, यह एकदम परफेक्ट गोल बने हैं, और एक मैं आपको तोड़के दिखाती हूँ, आप देख सकते हो, यह कितने जूसी भी बने है, मैं आपको तोड़के इसका फिलिंग और टेक्शर दिखाती हूँ आप देख सकते हो ये राजबोग के अंदर जो फिलिंग है वो कितना परफेक्ट सेट हो गया है ये इसके सारे टेक्निक्स मैंने क्लास में सिखाये हैं नेक्स्ट है भापा दोही ये भापा दोही खाने में एकदम यम्मी लगता है मैंने इसे केशर और इलाइची फ्लेवर में बनाया है आप इसमें कोई भी फ्लेवर एड़ कर सकते हो इसके सारे टेक्निक और ट्रिक्स मैंने क्लास में सिखाये हैं आप इसमें अपना मंचा फ्लेवर एड़ करके इसे इज़ी और एकदम कम टाइमिंग में बना सकते हो मैं इसका आपको टेक्शर दिखाती हूँ वाउ आप देख सकते हो कितना एकदम मस्ट और पर्फेक्ट टेक्शर इसे आया है नेक्स्ट है संदेश संदेश भी खाने में बहुत यम्मी लगता है आप देख सकते हो कितना ये टेंप्टिंग लग रहा है उतना ही वो खाने में भी बहुत डिलिश्यस लगता है और ये फटा-फट एकदम कम टाइम में बन जाता है ये है औरेंच मलाई बर्फी नाम सुनते ही मुँ में पानी आ जाता है वैसे ही ये मलाई बर्फी है ये औरेंच मलाई बर्फी का मैं आपको टेक्शर दिखाती हूँ देखिए कितना एकदम पर्फेक्ट टेक्शर आया है इसे और ये मिठाई ऐसी बनी है कि मुँ में जाते ही ये घुल जाती है एकदम डिलिश्यस मिठाई है और ये सेम मिठाई में आप आपकी पसंद से कौन सा भी फ्लेवर आड़ करके इसे बना सकते हो इसके टेक्निक मैंने क्लास में सिखाए है ये है चमचम चमचम एक माउथ वाटरिंग ऐसा स्वीट है इसके अंदर एक मस्ट डिलिश्यस स्टफिंग डारा हुआ है और इसको ड्राइफूट का टच दिया है ये भी खाने में बहुत यम्मी लगता है ये है मलाई चाप ये भी बहुत डिलिश्यस मिठाई है इसको मैंगो फ्लेवर में बनाया है आप आपकी पसंद से कौन से भी फ्लेवर में इसे बना सकते हो वो कैसे बनाना है वो सारे टेक्निक्स मैंने क्लास में सिखाए है ये सारी मिकाहिया एदम कम टाइम में बनने वाली है और जो एजी अवेलेबल चीज़े रेती है उनका ही यूज करके बनाये गई है ये क्लास करने के बाद आप आप और भी ले सकते हो और पुदका क्लास भी स्टार्ट कर सकते हो आपको अगर मेरा ये ओनलाइन क्लास करना है या इसके बार में कुछ भी जान करी चाहिए तो आप मुझे नीचे दियेगे नंबर पे कॉल कर सकते हो इसके अलावा मेरे और भी ओनलाइन क्लासेस है उनकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है ऐसी अलग-अलग रेसिपीस और ओनलाइन क्लासेस मैं आपके लिए लेके आती रहूंगी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्लिक करना ना भूलिए थेंक्यू